पहले तो आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्ते। मेरा नाम है पूनम ठाकुर और मैं स्वागत करती हूँ आपका हिमाचल प्रदेश के इन खूबसूरत पहाड़ों से। तो गाइस टाइम हो चुका है लगभग ग्यारह बजे का और बाहर हो रही है बारिश। धीमी धीमी बारिश हो रही है, तेज़ भी नहीं हो रही है, धीमी धीमी रात से ही लगी हुई है और जो है सूर्य देवता भी निकले हुए हैं और बारिश भी हो रही है। तो ऐसे में बोलते थे हमारे यहाँ का कहावत है कि गिदड़ी का ब्याह लग गया तो गिद्दड़ गीदड़ की शादी हो रही है मतलब तो ऐसे ऐसे जो मौसम जो है बना हुआ है ये देखिए। तो दा, जो है दाल मैंने उबलने के लिए डाल दी है। और अब चलेंगे हम पशुओं के पास तो वहाँ पे गोबर वगैरह उठाएँगे और जो है उनका थोड़ा बहुत घास वगैरह डालेंगे पानी वगैरह पिलाएँगे। तो बने रहना आप वीडियो में। तो गाइज़ मेरे चैनल पे अगर आप फ़र्स्ट टाइम आए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। अगर आपको ब्लॉग अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करना। तो गैस को कर देते हैं स्लो। स्लो ही है वैसे तो। मदहोश दिल की धड़कन रुकती तन्हाई। मदहोश दिल की धड़कन चुप सी तन्हाई। फिर तेरे प्यार ने मार देना मेरी रुसवाई। हाय मदहोश दिल की धड़कन चुप सी ये कल नहीं आना मुझे ना बुलाना कि मारेगा ताना जमाना। हो कल नहीं आना मुझे ना बुलाना कि मारेगा ताना जमाना। एक वो दिन था मिलाती ना थी तू अखियाँ। हो एक ये दिन है कि जागे सारे सारी रतियाँ।
तू चली आई दुहाई, ओए क्या बात हो गई। तू चली आई दुहाई, ओए क्या बात हो गई। हो दिल ने दिल को पुकारा, मुलाकात हो गई। हो दिल ने दिल को पुकारा, मुलाकात हो गई। छुप गए सारे नजारे, ओए क्या बात हो गई। ओ दिल ने दिल को पुकारा, मुलाकात हो गई। ओ दिल ने दिल को पुकारा, मुलाकात हो गई। तो thank you ये था एक फिल्मी सॉन्ग में जो अब मैंने आपके सामने गाया। अगर आपको ये सॉन्ग पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक करना, ठीक है? तो चलिए। देखा ले। पशु पाल के एक फ़ायदा और भी है, मैं बताऊँ कि जो हमारे घर में जैसे वेस्टेज बच जाती है खाने पीने की रोटियाँ, चावल, दाल, कुछ भी जो आप छिलके जो आप मतलब ऐसे फेंकते हैं इधर उधर तो उनको आप अपने अपने यूज़ में ला सकते हैं। देखिए, अपने पशुओं को खिलाए और उससे ही हमें दूध बन जाएगा। इससे मतलब हमारे घर में जो वेस्ट खाना बचता है, वो हम ये हम अपना मतलब अपने पशुओं को खिला सकते हैं। तो देखिए, ये है हमारे पशु। आज बहुत ज़्यादा सर्दी है बाहर तो मैंने इनको अंदर यहाँ पर ही मतलब रखा है और यहीं पे रखते हैं, लेकिन अंदर ये रहती भी नहीं है ना तो इसके उनके ऊपर मैंने ये डाल दी है। तो इस तरह से मौसम है बाहर। तो ये जो हमारी नई भैंस है ना, ये ना रोटी नहीं खाती, ये देखो, ये फेंक दी इसने आधी। ये जानती नहीं है कि रोटी कैसे खाते हैं। और उसको खुजली भी हो रही है, नहलाना था तो क्या नहलाना बहुत ज़्यादा सर्दी है। तो इसकी बच्ची को बाहर बाँध देते हैं और फिर घास वगैरह, पानी वगैरह पिलाते हैं इनको। और जब वो मतलब जो लोग, लेडीज़ लोगों के टांगों में दर्द बोलते हैं कि हमारे यहाँ दर्द है, वहाँ दर्द है, वो सब इस काम ना करने की वजह से है कि जैसे हमने लोगों ने अपना पुराना सभ्याचार, हमारा पुराना कल्चर काम करने का, जो हम काम करते हैं, खेतों में काम करते हैं, घरों में काम करते हैं, पशुओं के पास काम करते थे, वो करना जब से छोड़ दिया है, तब से मतलब इंसान के शरीर में मतलब ऐसे बीमारियों ने घेरा हुआ है। बीमार मतलब जोड़ों का दर्द, घुटनों का दर्द और दूसरी कमर में दर्द और ऐसे काम करने की शक्ति नहीं। इस तरफ़ से अगर आप काम करते रहोगे तो आपके शरीर में मतलब जो ज़ोर तंदुरुस्ती बनी रहेगी। अगर आप काम करना छोड़ दोगे तो मतलब आपका शरीर बेजान हो जाए, उनको काम करने की मतलब एक आदत हैबिट नहीं रहती है। तो फिर अगर आप उसके हिसाब से अगर काम करते हो तो फिर आपको वो परेशान करता है। तो आप शरीर है, जिस हिसाब से आप उसको ढाल लोगे उस हिसाब से वो ढलेगा। मतलब अगर उसको आराम की आदत डाल लोगे तो वो आराम ही मांगेगा। अगर आप उसको काम करने की मतलब काम कर लोगे शरीर से तो वो आपको अच्छा ही है आपके शरीर के लिए और सबकी मतलब इसके लिए, आपके घर के लिए, परिवार के लिए अगर आप काम करोगे तो वो सब लोगों के लिए अच्छा ही होगा। अगर आप बैठे रहोगे तो वो फिर किस, किसी को भी ठीक नहीं लगेगा, आपका शरीर ठीक नहीं रहेगा तो आपको परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। तो चलिए पानी पिला लेते हैं, ज़्यादा बातें ना करते हुए। तो जी मैं गोबर फेंक लेती हूँ और इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना। तो इसी के साथ मेरा वसदा रहे हिमाचल। खुश रहो, आबाद रहो, हंसते रहो, बसते रहो। बाय।